हाई फ्रेंड्स रोसोई वीभा की यूटूब चनल पर आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स आज हम आपके साथ सेयर करेंगे सिर्फ एक कप सूजी से बना हुआ बहुत ही स्वाजेश्ट और हेल्दी मालपुवा की रेसिपी जिसे आप मिंटों में तयार कर सकते हैं एकदम यूनिक रेस्पी है तो देर किस बात की आईए बनाना सुरू करते हैं मालपुवा बनाने के लिए हमने लिया है एक कप सूजी और ये बिल्कुल बारिक महिन वाला सूजी है यहाँ पे आप कोई भी वराइटी के सूजी ले सकते हैं पर बारिक महिन वाला लेंगे तो ज्य लिजर्मेंट यहाँ पे आप कोई भी कोटोरे बतर से कर सकते हैं तो अब इसमें एड करेंगे आधा कप चीनी तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैदा के जगह पे इसमाल पुवे को बनाने के लिए आटे का इस्तमाल कर सकते हैं चलिए अब इसमें एड करेंगे एक छोटी चमच इलाइची जिसे हमने बस कूट कर ले लिया है साथ ही इसमें एड़ करेंगे आलवन्स और थोड़े से किसमें इसे एड़ करेंगे ड्राइफूर्स यहाँ पे अपने पसंद के कोई भी एड़ कर सकते है और साथ ही इसमें एड़ करेंगे दो चमच नारियल का पाउडर अगर यह आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आपको परिसान होनी के जुरुत नहीं है बिना इसे डाले भी इस मालपूए को आप बहुत ही स्वादिश्ट बना कर त्यार कर सकते हैं अब सारी चीजों को इसमें बहुत अच्छे से मिला लेना है इस मालपूए को आप बहुत सस्ते में और असान तरीके से बहुत स्वादिश्ट मालपूवा बना कर त्यार कर सकते हैं एक बार इसे आप घर पर बना कर खा लेंगे तो गरांटी है कि बजार से कभी नहीं खाएंगे तो चलिए यहापे सारी चीज़े अच्छे से मिल गए हैं तो अब इसमें हम एड़ करेंगे आधा कप मिल्क पाउडर अब इन्हें भी इसमें अच्छे से मिला लेना है तो यहापे सारी चीज़ों को अच्छे से मिला कर त्यार कर लिया है तो सबसे पहले इसमें एड़ करेंगे एक कप मोईल किया हुआ दूद तो इसमें फूल क्रीम दूद का इस्तमाल करना है अब दूद को इसमें बहुत अच्छे से लगतार चलाते हुए बिलाकर त्यार कर लेना है यहाँ पे मालपुगा बनाने के लिए आप सारी चीजे मेजरमेंट के हिसाब से डालेंगे तो आपके मालपुगा बहुत ही परफेक्ट बनेगा तो इस रेश्पी को सिखने के लिए वीडियो को फूल ओच किजिएगा तभी आप मालपुगे को परफेक्ट बना पाएंगे तो यहाँ पे दूद को अच्छे से मिलाने के बाद घोल अभी काफी गड़ा है तो इसमें हम फिर से थोड़ा थोड़ा करके दूद अट करेंगे और इसे अच्छे से मिला कर इसका परफेक्ट घोल तयार कर लेंगे और घोल को लगतार चलाती हुए 3-4 मिनद तक अच्छे से फेट लेना है तो चले यहाँ पे बहुत ही फरफेक्ट घोल तयार हो गया है तो इन्हें हम 15 मिनद के लिए कवर करके छोड़ देंगे 15 मिनद बाद हम इस घोल की कंसेस्टेंसी फरफेक्ट तयार कर लेंगे क्योंकि सूजी दूद को थोड़ा सा सोखेगा तो चलिए इन्हें हम 15 मिनद के लिए कवर करके छोड़ देते हैं और चलते हैं अगले प्रोसेस के तरब अब इस पैन में एड़ करेंगे एक कप चीनी और साथ ही इसमें एड़ करेंगे दो कप पानी जिस कब से आप चीनी लेंगे उसी कब से इसमें दो कब पारी एड़ करना है मेजरमेंट यहाँ पे कोई भी कटोरे बतर से ले सकते हैं तब ही आप इस चासनी को परफेक्ट बना पाएंगे साथ ही गेस को आउन कर देंगे और चीनी को लगदार चलाते रहना है जब तक चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट न हो जाए तो चले यहाँ पे चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया है तो चीनी यहाँ पे पका नहीं है बस मेल्ट हुआ है तो अब इसमें हम एट करेंगे एक इलाइची जिसे हमने कुट कर ले लिया है तो इसमें डाल देंगे अब इन्हें इसमें अच्छे से मिलाते हुए तब तक पकाना है जब तक हमारी चासनी बनकर त्यार न हो जाए तो यहापे चासनी को नजधा गढ़ा रखना है और नजधा पतला बिल्कुल गुलब जामुन वाला चासनी त्यार करना है जब इसे आप हाथों से टच करेंगे और आपके हाथों में थोड़ा साब चिपचिपा महसूस होगा तो समझ लिजिएगा कि आपका चासनी बनके त्यार हो गया है बिल्कुल ऐसा ही चासनी चाहिए चासनी में न एक तार चाहिए और न जधा चिपचिपा बिल्कुल हलका साब चिपचिपा हो बस वही पे गेस को बन कर दिजिएगा तो चले यहाँ पे चासने त्यार हो गई है तो गेस को बन करते हैं और अपना त्यार के हुआ घोल को देख लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि घोल काफी गढ़ा हो गया है तो इतना गढ़ा हमें मलपुए के लिए घोल नहीं चाहिए तो इसमें हम थोड़ा सा औ और दूध मिलाएंगे तो यहाँ पे हमने लाश्ट में एक कप और दूध लिया था तो एक कप दूध में से आधा कप दूध बच गया है तो इसमें हम थोड़ा सा और दूध एड़ करेंगे और इन्हें इसमें अच्छे से मिलाते हुए इसका परफेक्ट गोल त्यार कर ले तो माल पूवे आपका ज्यादा मोटा हो जाएगा तो यहाँ पे माल पूवे को अना ज्यादा मोटा रखना है अना ज्यादा पतला तो चले यहाँ पे हमारा परफेक्ट गोल तयार हो गया है तो चलते हैं गैस के तरफ अब यहाँ पे एक कप दूध में से बस थोड़ा सा दुद बच गया है इस भोल को तैयार करने में टोटल दो कप दुद का इस्तवाल हुआ है तेहाँ पे मलपुगा को फ्राइ करने के लिए तेल को जादा गरम नहीं करना है सिर्क मीडियम गरम करना है और इन्हें फ्राइ करते वक्त गर्ष को बनाबर मीडियम फ्राइप पे रखे अब इसमें हम डालेंगे एक कल्चुल घोल घोल यहाँ पे जादा नहीं डालना है एक कल्चुल से नहीं तो आपके मलपुगा ज्यादा मोटा हो जाएगा घोल डालने के बाद तिन से चार मड़ तक बिल्कुल भी टचना करें उसके बाद इन्हें पलट लें पलटने के बाद इन्हें हलके हाथों से चमच या पलटे के साहिता से दबा दबा कर इन्हें अच्छे से से शेख लें बिल्कुल इस तरीके से और इन्हें ऐसे ही लगतार उलड़ते परड़ते रहें तो आपके मलपुवा बहुत ही perfect बनेगा तो चलिए ये बहुत अच्छे से से शेग गए हैं तो इनको निकाल लेते हैं और बाकी के मलपुवा इसी तरीके से त्यार कर लेना है फ्रेंस आज की रेश्पी आप लोगो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देजिएगा आज की रेश्पी आप लोगो को पसंद आती हैं और खाने में बहुत ही स्वादिश्ट है और इस मलपूए को आप 3-4 दिन एश्टोर करके खा सकते हैं तो चलिए यहाँ पर हमने सारे मलपूए बना कर त्यार कर लिया है जब भी आपको मीठा खाने का मन करें तो आप जड़पट इस तरीके से मलपूआ बना कर खा सकते हैं तो चलिए गर्मा गर्म चासनी में हम मलपूए को डाल देंगे चासनी अगर ठंड़ा हो जाएं तो इन्हें थोड़ा सा गरम कर लें तभी मलपूए को चासनी में डालें अब मलपूए को चासनी में अच्छे से उलट पलट देना है इस तरीके से और इन्हें चासनी में 10 से 15 मिन्ट के लिए कवर करके छोड़ दें ताकि चासनी मलपूए में अच्छे से सभा जाएं उसके बाद खाने के लिए परोसे तो ये लिजिए सूपर टेश्टी रसीला आपका मलपुगा तैयार है तो है ना बनाना असान ये खाने में बहुत ही साधिश लगता है और बनाना भी बहुत असान है तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को जरूर ट्राइ किजिएगा प्रेंड़ को जरूर टेक्ट टेजिए लगता है